उन्नीस का दंगा कोई भूल नहीं पाया है। ऐसे में कांग्रेस जिस तरीके से लोगों को सम्मान दे रही है, जो उन्नीस सौ चौरासी के दंगे के कातिल हैं, उनको लेकर आम आदमी पार्टी लगातार सवाल उठा रही है। बात कर लेना चाहेंगे आम आदमी पार्टी से सीनियर लीडर पंजाब प्रभारी जनरैल सिंह जी हमारे साथ हैं। जनरैल जी, किस तरीके से आप इसको देख रहे हैं, क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी की स्थिति अभी तक कोई भूल नहीं पाया है?
जी बिल्कुल, उन्नीस सौ चौरासी कत्लेआम के जो मुख्य दोषी हैं जगदीश टाइटलर, उनको आज कांग्रेस ने ये प्लेनरी सेशन का इलेक्टेड मेंबर बनाया है। तो बार बार जो कांग्रेस उन पीड़ितों के जख्मों को कुरेद कर उन पर नमक छिड़कने का काम कर रही है, वो बहुत शर्मनाक है। आ, ये सिलसिला तो तब के प्रधानमंत्री राजीव गांधी जी ने शुरू कर दिया था ये कहकर कि बड़ा पेड़ गिरता है तो धरती तो हिलती है, जबकि प्रधानमंत्री की ड्यूटी होती है कि देश में न्याय व्यवस्था कायम रहे और उन कातिलों को उनके अंजाम तक पहुंचाने की बजाय जो सिलसिला उनको रिवार्ड देने का शुरू किया था, उनको एमपी बना दिया था, उनको केंद्र में मंत्री बना दिया था, वो सिलसिला आज भी शुरू है। तो कांग्रेस ये कहना चाहती है कि हम कातिलों के साथ थे, हम ही कातिल थे और हम कातिलों के हमेशा साथ रहेंगे और उनको ऐसे ही प्रमोट करते रहेंगे।
मुख्य प्रधानमंत्री बदल गए हैं, चाहे मनमोहन सिंह की बात करें या नरेंद्र मोदी जी की बात करें, 2002 का गुजरात दंगा हो या उन्नीस सौ चौरासी का दंगा हो, लेकिन लोगों को इंसाफ नहीं मिल पाया। ये अपने आप में एक सवाल भी है।
जी बिल्कुल, इस चीज़ का ज़रूर अफसोस है कि पहले तो कांग्रेस की ही सरकार थी, उम्मीद की कोई आस नहीं बची थी न्याय की, पर जब से 2014 में केंद्र में भाजपा की सरकार आई है तो एक उम्मीद थी कि शायद अब उन्नीस सौ चौरासी के पीड़ितों को इंसाफ मिलेगा, पर 2014 से आज 2023 आ गया, इंसाफ के नाम पर सिर्फ धोखा हुआ है। मेरे को लगता है भाजपा और कांग्रेस के बीच में कोई एक बड़ा स्ट्रॉन्ग समझौता है कि तुम 2002 के बारे में कुछ मत बोलना, हम उन्नीस सौ चौरासी के बारे में कुछ नहीं बोलेंगे। अब देखिए भाजपा बिल्कुल शांत बैठी रहती है, नहीं तो किस तरीके से आजकल सीबीआई का उपयोग किया जाता है, अलग अलग एजेंसियों का उपयोग किया किया जाता है, वो आप देख सकते हैं। पर इन सरेआम जिन्होंने दिल्ली की सड़कों के अंदर के ऊपर कत्लेआम किया, उनके ऊपर आज तक भाजपा की हिम्मत नहीं कोई कार्रवाई कर सके।
एक अंतिम सवाल, राजनीति दल बदल गए, चेहरे बदल गए, लेकिन राजनीति अभी के अभी बरकरार है और आप जिस विधानसभा से आते हैं वहाँ पे उन्नीस सौ चौरासी दंगे की कई काफ़ी संख्या में पीड़ित हैं। आम आदमी पार्टी किस तरीके से इसको देखती है और उनके लिए किस तरीके से इंसाफ करती है?
जी, पहले दिन से इस इंसाफ की मांग आम आदमी पार्टी कर रही है, क्योंकि अब ये सब्जेक्ट केंद्र सरकार के हाथ में है, सीबीआई और बड़ी बड़ी एजेंसियां चाहे न्याय प्रक्रिया कहें तो वो अपने आप में इंडिपेंडेंट है, उनको ये काम करना चाहिए था, वो नहीं कर पा रहे। पर आम आदमी पार्टी उनको राहत देने के लिए जो काम कर आ, सकती थी वो आम आदमी पार्टी ने बखूबी की है। पर राहत एक बड़ा टेम्परेरी मेजर है, उनको आप इकोनॉमिकली कुछ फ़ायदा दे दें, पर जो उनके जख्म है वो तभी भरेंगे जब ये फांसी के तख्तों पर लटकेंगे, इनको सजाएं होंगी। उसकी जो आस थी मेरे को लग रहा है वो काफ़ी लगभग ख़त्म हो चुकी है। हर दिन मैं अपने इलाके के उन पीड़ित परिवारों से मिलता हूँ जो पूछते हैं हाँ जी कुछ होगा, हमारे को इंसाफ मिलेगा, ये टाइटलर जैसे लोग कब सलाखों के पीछे जाएंगे, तो मेरे पास उत्तर नहीं होता। तो इस चीज़ को लेकर मेरे को बड़ा अजीब लगता है कि मोदी सरकार बनने के बाद भी अगर कांग्रेस के नेताओं पे के ऊपर एक्शन नहीं हो रहा तो ये अपने आप में बड़ा अजीब है।
क्या विधान बहुत बहुत शुक्रिया। हमने बात की आम आदमी पार्टी से सीनियर लीडर विधायक और पंजाब के प्रभारी जनरैल सिंह से। इनका साफ तौर पर कहना है कि जब तक उन सभी कातिलों को सलाखों के पीछे या फांसी नहीं पहुंच मिलती है तब तक लोगों को इंसाफ नहीं मिलेगा। लेकिन सवाल अभी भी बरकरार है कि आखिर इंसाफ लोगों को कब और कैसे मिलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट अजीत के साथ में कंचन अरोड़ा, दिल्ली, हिन्दी ख़बर।